हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग मैं हूँ सिवरा सेम्q स्वागत है आपका मेरी चैनल हिस्टी वित्शिंग में दोस्तो आशा है आप लोग अच्छे से होंगे तो दोस्तो आज जो है बुद्ध पूरिमा है ठीक है तारिख है पांच मई आज है बुद्ध पूरिमा उनका जन्म हुआ है आज ही इनको ज्यान की प्राप्ति हुई थी और आज ही इनको जो है महापरी निर्वार हुआ था ठीक है तो महापरी निर्वार मतलब है दोस्तों कि जो है अपना सरीर जो है इनोंने छोड़ दिया इनकी मित्ति हुई थी ठीक है तो भाई आज हम जो है इस वीडियो में गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? तो आए देखें, इनका जो जन्म है गौतम बुद्ध का, ये है 563 इसापुर में इनका जन्म हुआ है, लगभग 563 इसापुर में इनका जन्म हुआ है, कहाँ पे अस्थान क्या है? लुम्बिनी अस्थ ठीक है और यह कहां पे है नेपाल में यहां पे हम लोग गए थे इनका जहां पे जन्म हुआ है नेपाल में तो हम लोग गए थे वहां पे जो है काफी जैसे गड़ा था गड़े में जो है वो स्थान बना हुआ था कई सारे समान वहां पे रखे हुए थे ठीक है तो यह जो है इनका जन्म लुंबनी नेपाल में हुआ है ये जो है इच्छाकु वंस के छत्री साक के राजा सुधोधन थे उनके जो है ये लड़के थे ठीक है इनकी माता का नाम था कहीं पे माया देवी लिखा है और कहीं पे किताबों में महा माया लिखा है ठीक है ये जो है इनकी माता क कोलिय वंस की थी ठीक है वंस आप समझी रहे हैं जैसे हम लोग के हाँ जो है जैसे रगवंसी चंद्रवंसी है न और तो उसी तरह इनकी जो माता थी वो कोलिय वंस की थी ख्लियर है अब देखे आगे अब इनका जब जन्म होता है इनकी जन्म के ठीक साथ दिन बाद जो है इनकी माता जो है इनका द्यानत हो जाता है और इनका पालन पोशन जो है कौन करता है उनकी छोटी सगी बहन थी महाप्रजापती गौतमी जो है गौतम बुद्ध का पालन करती है ठीक है और इनका जो है नाम क्या था? इनका नाम बच्पन का क्या था? सिद्धार्थ. ठीक है? जब तक जो है ज्ञान प्राक्ति नहीं हुई थी तब तक ये जो है सिद्धार्थ कहे गए बच्पन का भी नाम है जवान हुए थी तब भी सिद्धार्थ कहे जाते थे. ठीक है? अब देखिए इनकी जो जन्म का भी बड़ी रोचक कहानी है इसे आप समझें दिखें इनकी माता जो माया देवी या महा माया थी तो वो सोई हुई थी तो उनको सपन दिखता है कि एक सफेद हाथी जो है उनके जो है मतलब गर्व में उनके पेट में प्रवेश कर रहा है ठीक है तो ये जो है उन अपने पती सुधोधन जो थे उनको बटाया फिर सुधोधन ने बहुत सारे जो बिद्वान थे उनको बुलाया और उनसे पूछा कि भाई जो शपना है जो सपन आया है इसका क्या मातल है ठीक है तो ये जो है सभी जो बिद्वान वर्ग थे वो इकठा हुए तो वो उन्होंने बताया कि भाई देखे कई लोगों ने बताया कि ये जो है बहुत बड़ा तपस्वी राजा होगा तो एक ब्राम्हन ने बताया एक बिद्वान जो था उसने बताया कि भाई देखे ये जो है या तो बहुत बड़ा राजा बनेगा या बहुत बड़ा जो है सन्यासी बनेगा ठीक है या तो बहुत बड़ा क्या होगा चेकरवर्ति समराठ बनेगा और या तो बहुत बड़ा जो है तपस्वी होगा बहुत बड़ा जो है यानि सन्यासी हो तो हमारा क्या होगा। तो उन्होंने जो सिध्धार्त जो थे उनके पुत्र को बहुत अच्छे से उनको जो है सारी सुक सुविधाएं जो भी ब्यॉस्ता हो सकता था उन्होंने सब कर दिया। और उसके बाद इनको एक सुन्दर उस्त्री से बिवाह भी इनकार किया जाता है और उसका नाम क्या था देखिए उनका नाम जो था यसोधरा उनकी पत्नी का नाम था उनको एक बच्चा भी होता है, जिसका नाम राहुल था। तो लेकिन जो सिधार्थे, वो हमेशा जो है उनको चिंता में ही रहते थे, तो एक बार इनको जो है, इनका जो सार्थी था, वो मतलब चुपके से, जो है और इन्होंने कहा कि भाई हमें नगर देखना है, तो वो ज जो है नगर वोमने निकला और सार्थी ने जो है नगर में ले गया सार्थी सिधार्थ को तो सिधार्थ जब गए तो देखे तो उनके दिमाक में जैसे कभी जैसे जाते हैं तो एक बुढधा देखता है वो लाठी लेके चल रहा था तो भाई पुछा बड़ा कुरूप सा थ बहुत जो है धीरे-धीरे चल रहा था तो सिधार्थ ने सार्थी से पूच़ा कि भई ये कौन है तो इन्हेंने कहा कि ये बुढधा आदमी है जो ये ऐसा मस्टलब बुढदा हो गया है और ऐसे सब हो जाएंगे सब को सब जन में लेते हैं सब बुढ़े होते हैं तो सिध सिधार्थ भाई बिचलीत होना चैलूर होगे, फिर बीमार पढ़ा हूँ Jew Drai पढ़ा हुआ, रोगी था वूठ, बेट नहीं पारा था बмеिस्तर जूज को सिधार्थ सार्थी में बिमार वेक्ति पी सभी जन्र लेते हां और सबके जीवन में भीमारी होती है लोग कमजोर होते हैं तो कहा क्या मैं भी ऐसा हो सकते हूं मिलकुल आप भी हो सकते हैं अगर खान पान का सही ध्यान नहीं रखेंगे और एक समय बाद ऐसा आता है कि सरीर जो है वो कमजोर होई जाता है ठीक है तो फिर और जदा उदासी आ गई सिधार्ट को अब और आगे बढ़ते हैं तो एक जो है लास जा रही थी बाड़ी उठाए चार लोग उसको कंदेब उठाए जा रहे थे सिधार्ट ने पुछा ये क्या है क्योंकि सब ये चीज उनके जीवन में पहली बार घटित हो रही थी पहली बार घटित हो रही इसके पहले तो उन्होंने ये सब सारी चीज़े देखे नहीं थी वो तो महल की पूरी जो है जितनी ब्योस्थाएं लड़कियां पूरे खाना पीना भूसर सारी जमक धमक नित्यमन रंजन यही सब देखा था और यह सब उनके जो पिता माता पिता थे वो ब्योस्थाएं करके रखे थी कि सुख में रहेगा तो कभी बाहर के दुख नहीं जान पाएगा और ना यह सन्यास के बारे में सोचेगा तो ये सारी चीजे ब्यास्थाएं बनाकर रखे थी लेकिन ये जब निकल गए अब देखें कि अरे ये तो क्या है तो शाठी ने मता है कि भाई ये बाड़ी है जो है लास है आदमी की जब मित्य हो जाती है तो ये खत्म हो गया है तो उनको और ज्यादा जटका लग गया कि भाई ये क्या है तो फिर उसने कहा क्या मैं भी मरूंगा तो उसने कहा हाँ सब एक दिन सब जो भी जन मिलिया है सबकी मित्ति होगी अब उनको और ज्यादा तिकत फिर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं एक सन्यासी अपने ध्यान में बैठा रहता है बहुत सांत बहुत स्थेर कोई हलचल नहीं बहुत मतलब प्रकास उसके चेहरे पे तो फिर सिधार्ट ने पूशा कि भाई ये कौन वेक्ति है बहुत सांत है और जंगल में बैठा हुआ है पेड़ की नीचे और बहुत मतलब तेज भी दिख रहा है तो उन्होंने कहा कि भाई देखे ये साधू है इन्होंने अपना घर त्याग दिया है अब ये जंगल में रहते हैं अच्छा तो अब ये सब देखा और फिर तुरंत जो है सार्थी से बोले कि भाई अब मुझे अब ले चली महल में अब ये महल में आ गए अब ये सारी चीजे जब इन्हें ने देख लिया कि भाई मित्य निश्चीत है हम एक दिन सरीर को जाना ही है और इस अब इसमें क्या रखा है तो जो अब महल में आए उदाज जो है हो गए उनका कहीं पर मन नहीं लग रहा था कुछ भी नहीं मतलब उनना तो ठीक से खा रहे थे और उनको चिंता सताय जा रही थी कि इस दुख से इस जनता को कैसे जो है मुक्ति दिलाए जाए क्या किया जाए तब उन्होंने जो है एक रात जो है चुपके से सिधार्त और उनकी पत्नी सोई हुई थी और जो है वो निकल जाते हैं सार्थी बढ़ते हैं सार्थी को और बार ओर चिला करके अपना आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं तो कई सारे वो गुरु बनाते हैं तो ऐसे ऐसे फिर जो है ज्ञान लेते हुए एक दिन जो है वो बैठते हैं बोद गया बिहार में बोधी ब्रिच्छ था तो वहां पे और वहीं पे उन्हें ज्यान की प्राप्ती होती है ठीक है तो अब जो है ज्यान की प्राप्ती जब हो गई तब जो है सिधार्थ से वो भगवान बुद्ध हो गए ठीक है तो ये बहुत उन्होंने पगड़ा तब करके ये प्राप्त किया जो है आत्मों ज्यान की आत्मों सा प्रत्रम उभधेश कहां पे दिया प्रत्रम उभधेश उन्होंने सारनाथ में दिया है और देखे इन्होंने देखे मध्यम्मार्ग का जो है मतलब पतला हो गया एकदम सारी पेट आथ में चिपक गई बस उनकी समझ यह जान जाने वाली थी तो एक अवरत आती है उनको खीर खिलाती है और उनका जान वापस से जब आता है वो खाते हैं तो कहते हैं अभी तो मैं मेरी जान ही चली जाती तो उन्होंने खिलाया उनको जान वापस से आई उनको ताकत मिली और फिर उन्होंने आगे चलके अपना तब पूरा किया और ग्यान की प्राप्ति की और यही वो कहते हैं कि मध्यमार्ग मतलब कि ऐसा तब भी न करिये कि जान चली जाए है ना ऐसे जैसे चाड़की ने भी कहा है अत्ति सरोत वर्जेते तो अत्ति कोई काम में अत्ति मत करिए आप विद्यारती हैं जैसे आप ठीक है पढ़ाई कर रहे हैं तो थोड़ा सा बीच-बीच में अपना ब्रेक लीजे खाए पीजे थोड़ा सा योगा होगा भी करिए क्योंकि स्वस्थ सरीर में ही आप जानते हैं स्वस्थ दिमाग है ठीक है तो आप थोड़ा सा योगा भी करिए खाने पीने पर डाइट भी ध्यान दीजे अच्छी चीजे खाएं जिससे कि आपको सरीर को पॉस्टी कहार पूरा मिलता रहे और पूरी ताकत आपकी सरीर के मिल मिलती रहे इससे आप अच्छे से आप और बढ़ियां पढ़ पाएंगे और अच्छे से आपको याद रहेगा ठीक है तो यह हो गया मध्यमार का उन्होंने उदेश दिया इन्होंने दुख और उसके कारण और निवारण के लिए चार आर स्थे बताए ठीक है जो उन्हों उस समय जो उन्होंने कई चीजे देखी जैसे कि उस समय जो दुख उन्होंने देखा उसका निवारण वो चार रहे थे उसका निवारण लोगों को मतलब उन्होंने समझा बारी की से समझा जैसे होता है ना डाक्टर होता है तो पूरा जो पेसेंट होता है उसको समझे कि इसको क्या भीमारी है तो कौन सी दवा दी जाए तो बिलपूर डाक्टर की तरह बन करके जो है उन्होंने उसको समझा और उसका निवारण का उपदेश दिया अब देखिए जो समाज अब क्या उन्होंने दवाई दी है इस ब्योस्था इस समाज को इसे आप देखें देखि सभी प्राणि को दुख कानवव होता है हमें आपको दुख कानवव होता है कभी न कभी कैसे या होगा या होगा या हो चुका है ठीक है और देखिए अब इस दुख का जो है आप बताईए जो इच्छाएं हैं जैसे इच्छाएं अभी जैसे आप बिद्यारती हैं तो आपको लगता है कि हम ये लच्छ पाजाएं ये टार्गेट पाजाएं है जैसे इच्छाएं ही दुख का कारण होती है अब जैसे अगर आप समझें कि अगर आप छोटे होंगे तो कुछ आपको खिलाओने जैसे आपको खिलाओने कुछ अच्छी खिलाओने लगते होंगे फिर दूसरी इच्छाप की जागरित हो गई, फिर वो आप पागे तो तीसरी, यानि इच्छाओं का अंत नहीं है, तो क्या करना होगा, अब जो इच्छाएं ही दुख का कारण है, जैसे हर चीज को, ब्यापारी क्या है, है उसके पास खाने में, लेकिन उसकी इच्छा क्या है, हमारी बड़ी कंपनी हो जाए, कोई एक गाड़ी वाला, ट्रांस्पोर्ट वाला है, सोचता है, दो हो जाए, दो हो गया है, सोचता है, चार हो जाए, दस हो जाए, बीस हो जाए, इसलिए क्या है, वो हमेशा परसान है, दुखी है कि कैसे हम आगे बढ़ जाए, तो इस इशाओं से मुक्ती लालस से मुक्ती आप पागए यही जो है तीसरा आरेसता आपका हो गया ठीक है तो यदि आप दुखी इस समाज से आप चाहते हैं कि आपके जीवन में दुखी खतम हो जाए तो आप क्या करिए आप चाहते हैं कि दुखी ना है तो क्या होगा आप अपन अलच है कि कैसे मेरा पुत्र कितना अच्छा स्वस्त रहे, कितना अच्छा पढ़ाई करे, माता पिता भी चाते हैं कि कितना आगे बढ़ जाए, ये सब इच्छाए हैं, ठीक है, तो अब नहीं पूरा होता है, तो उनको दुख होता है, तो हर जगा पे, हर छेत्र में, हर लो करते हैं वो गौतंबो डाक्टर बनके हम लोगों का ठीक है तो अब आपको समझ में आया आगे देखिए और देखिए अस्टांगिक मार्ग उन्होंने सुझाया अस्टांगिक मार्ग में जैसे उन्होंने कहा कि अच्छे से आप जो है मतलब ब्यापार करिए तो गलत तरीके से न करिए तो इस तरह जो है उन्होंने अस्टांगिक मार को सुझाया ठीक तो अब जो है आज आप भी देखते हैं कि कैसे अगर ये चीज आप अपना ले जैसे दिखिए कि उस समय उन्होंने जो है घोर निंदा भी की है पसु बली की निंदा की है उसमें आप देखते हैं उस समय काफी जानवरों की हत्या की जाती थी बली चड़ाया जाता था तो उसका भी इन्होंने बिरोध किया है ठीक है तो ये सब चीजे उन्होंने किया और उसके बाद देखिए इनका महापरी निर्वाण हो जाता है मित्यु इनकी ह हो जाती है 483 इसापूर में 80 वर्ष की आयू में इनकी मित्तिव हो जाती है ठीक है तो देखें दोस्तों अब ये जो आज कल का समाज है देखें जो भहतिकता वात की तरफ भाग रहा है जो क्यवल चाहिए चाहिए की तरफ दौड रहा है अगर देखें इनकी सिच्छाओं को जो है माने और पालन करे तो उसका जीवन कितना सुखमे हो जाएगा ये आप ही इस पे समझेए इसको आप विचार करिए ठीक है अगर आप वीडियो नहीं समझ पाए हो तो एक बार और देखिएगा समझेगा और गवतम बुद्ध के बारे में थोड़ा सा और आप पढ़िए ठीक है तो आप पढ़ेंगे तो आपको मज़ा आएगा और सान्ती आएगी तो ये मेरा विश्वास है ठीक है दोस्तों तो अगर और भी कुछ आपको पूछना होगा तो कमेंट बाक्स में पूछेगा और आपके कुछ बिचार होंगे तो वो भी कमेंट बाक्स में जरूर दीजेगा ठीक है दोस्तों तो फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद